सबसे पहले रुख कुमार गौरव मैं आपकी तरफ ही करूंगा, क्योंकि कल राज्यसभा में जो हंगामा हुआ, जिस तरह से इस बिल को पेश किया गया, उसको लेकर सवाल भी उठ रहे हैं और चर्चा भी हो रही है। लेकिन मैं सबसे पहले आपसे चाहता हूं कुमार गौरव कि आप देश को थोड़ा आसान भाषा में इसे समझाएं कि प्राइवेट मेंबर बिल किस तरह से पेश किया गया और आगे क्या प्रक्रिया ये रहने वाली है, क्योंकि पेश तो कर दिया गया, विरोध भी हुआ, अब आगे क्या होगा?
देखिए बिल्कुल, जहां तक प्राइवेट मेंबर्स बिल की बात करें तो अमूमन अगर प्राइवेट मेंबर बिल की बात की जाए तो इसे बहुत हल्के में लिया जाता है। फ्राइडे का दिन होता है, दो बजे के बाद तीन बजे के बाद टाइम अलॉट होता है और उसमें तमाम सांसद जिनकी भी इच्छा हो उनकी बिल लिस्ट होती है और वो अपनी बात रखते हैं, बिल पेश करते हैं। लेकिन इस देश में पिछले पचास साल का इतिहास है कि कोई भी एक बिल सिर्फ फिरोज गांधी जो लेकर आए थे पोस्टल से रिलेटेड था, वही एक कानून बन पाया। बाकी इस तरह के जो बिल होते हैं वो आया राम गया राम वाली स्थिति में होती है। लेकिन चूंकि किरोड़ी लाल मीणा राजस्थान से हैं, बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं और जिस वक्त ये बिल तीन बजकर सैंतीस मिनट पर राज्यसभा में पेश किया गया उस वक्त बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और बीजेपी के राजस्थान के प्रभारी और बीजेपी के मीडिया प्रभारी कार्यालय प्रभारी अरुण सिंह वहां मौजूद थे। बड़ी संख्या में मंत्री भी वहां मौजूद थे। तो कुल मिलाकर ये देखा जा रहा है कि ये महज एक संयोग नहीं है, क्योंकि फ्राइडे के दिन जब प्राइवेट मेंबर्स बिल होता है तो बड़े नेता अमूमन हाउस में नहीं होते, जिनको बोलना होता है, जिन्हें बिल पेश करना होता है वही लोग होते हैं। उसके बाद इस पर बवाल हुआ, डिवीजन करवाया गया, आ, आ, चेयर चेयर की तरफ से तिरसठ इसके पक्ष में पड़े, तेईस इसके विपक्ष में पड़े। इसके बाद इसको लेकर गंभीरता आ, सामने आई, क्योंकि बीजेपी के तीन प्रमुख मुद्दे रहे हैं आज तक: राम मंदिर का निर्माण, धारा तीन सौ सत्तर और एक देश एक आ, आ, प्रधान है तो फिर एक विधान क्यों नहीं, यानी कि UCC. पिछले कुछ समय में यह देखा गया है कि जिन राज्यों में भी विधानसभा चुनाव हो रहे हैं वहां पे बीजेपी UCC का मुद्दा लेकर आती है, कहती है कि सरकार बनने के बाद UCC पे कमेटी बनाएगी, राज्य में वो इसे लागू करेगी। किरोड़ी लाल मीणा राजस्थान से हैं, अगले साल वहां भी चुनाव है, बीजेपी वहां UCC के मुद्दे के साथ चुनावी मैदान में उतरेगी।
ठीक है,
इसके अलावा बीजेपी का ये आंतरिक मत है, शुरुआत से मत है बीजेपी और संघ जो उसकी पेरेंट कंपनी है उसका, पेरेंट संस्था है उसका, कि जब इस देश में एक निशान है, एक प्रधान है तो एक विधान क्यों नहीं हो सकता। अगर कोई वर्ग, एक एक खास वर्ग अगर देश के क्रिमिनल लॉ को मानता है तो सिविल लॉ को क्यों नहीं मानेगा। और ये पूरी लड़ाई इसी पे है। दूसरे दल के लोगों को ऐतराज है क्योंकि लगता है उन्हें कि इससे उनके वोट बैंक को खतरा होगा या कुछ समाज नाराज होगा, लेकिन बीजेपी इस मुद्दे के साथ बहुसंख्यक की बात कर रही है। और आपको बताऊं कि आठ साल का शासन हो गया, दो बड़े जो प्रोमिसेस थे बीजेपी के, राम मंदिर का भले वो कोर्ट के जरिए हुआ लेकिन सरकार ने उसमें तेजी लाई, वो काफ़ी तेजी से राम मंदिर निर्माण का काम चल रहा है। तीन सौ सत्तर एक झटके में हटाया गया और जम्मू कश्मीर में स्थिति भले ही लोगों को नज़रबंद करना पड़ा हो लेकिन स्थिति उसके बाद बहुत ज़्यादा भयावह नहीं हुई जिसकी उम्मीद और जिसकी धमकियाँ दी जा रही थी। तो अब तीसरा जो कमिटमेंट है बीजेपी का उसकी बारी है और राज्यों के जरिए जो रणनीति है वो मैं आपको बताऊँ कि ये महज एक संयोग नहीं है, ये एक, एक तरह से प्रयोग कर सकते हैं और बीजेपी अपने कमिटमेंट पे पहुंचने के रास्ते को, रास्ते पे चलना शुरू की है। थर्ड कमिटमेंट जो सबसे मेन है, उसके जड़ में है, उसकी स्थापना के जड़ में है। कई राज्यों से अब ये होगा कि तमाम राज्यों में इस तरह की चर्चा होगी, UCC पे तमाम राज्य अपना अपना कानून लेकर आएंगे।
ठीक,
उसके बाद केंद्र, सभी राज्य जो बीजेपी शासित है खास करके, वो र-, वो केंद्र को चिट्ठी लिखेंगे और चूंकि इसमें संविधान संशोधन की जरूरत पड़ेगी तो दो तिहाई राज्यों के समर्थन की भी आवश्यकता होती है इसमें, और तमाम राज्यों से ये चीज़ें आएंगी कि UCC के लिए एक नेशनल कानून हो और बीजेपी 2024 से पहले इस पर एक चाहे तो बड़ा मुद्दा बनाएगी, इस बिल को ले आएगी, संसद से पास करवाएगी, इसको कानून बना देगी, नहीं तो 2024 में ये कमिटमेंट करेगी कि अगली बार जब आएंगे तो ये UCC वो लागू करेगी।
ठीक, ठीक।
तो कुल मिलाकर ये एक राजनीतिक कोशिश है।
तो ये ये संयोग नहीं है, ये माने कि ये संयोग नहीं है, एक तरह से एक तरह से ये प्रयोग शुरू हो गया है बीजेपी का 2024 से पहले।
अभी तीसरा कमिटमेंट बीजेपी का है, वो दिखाना चाहती है अपने वोटर्स को।